हेलो दोस्तों, अरे मेरी आवाज।
हाँ, अब ठीक है। तब कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं first flight का चैप्टर नंबर 2, जो एक Nelson Mandela का ऑटोबायोग्राफी है, जिसका नाम है long walk to freedom. तो चलिए इस चैप्टर को थोड़ा सा इंट्रोडक्शन के साथ शुरू करते हैं। तो आप सभी Nelson Mandela को तो जानते ही होंगे, वो साउथ अफ्रीका के फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट थे और उन्होंने अपना आधा से ज़्यादा लाइफ साउथ अफ्रीका की अच्छाई के लिए बलिदान कर दिया और वो 30 वर्ष के लिए, 30 इयर्स के लिए जेल में थे, क्योंकि उस समय साउथ अफ्रीका में बहुत ही ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हुआ करता था on the basis of skin colour. जो दो पार्टी में बेसिकली थे, एक वाइट्स और ब्लैक। ये डिस्क्रिमिनेशन को हम लोग एक और नाम से जानते हैं जिसका नाम है अपार्थाइड। तो Nelson Mandela और उनका पार्टी ANC यही सब चीज़ों पर रिवोल्ट करता था और इसके जुर्म में Nelson Mandela को 30 साल तक जेल एज अ पनिशमेंट भुगतनी पड़ी और 30 साल जेल में रहना पड़ा। लेकिन लास्ट में एक डेमोक्रेटिक इलेक्शन होता है साउथ अफ्रीका में 1994 में, जिसमें ANC नाम की पार्टी यानी कि अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस जीतती है और टोटल 400 सीट्स में से ANC party जो Nelson Mandela लीड करते थे वो लोग 400 में से 252 सीट्स जीत चुके थे और इसी तरह से Nelson Mandela वहाँ के फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बने थे। तो Nelson Mandela का प्रेसिडेंट बन जाने के बाद Union Building amphitheatre in Pretoria, यानी कि एक बिल्डिंग है जिसका नाम है यूनियन बिल्डिंग, तो उसमें एक इनॉग्रेशन सेरेमनी हुआ था जिसमें वर्ल्ड के बहुत सारे बड़े बड़े लीडर्स आए हुए थे और बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े हस्तियां आए हुए थे, यानी कि बड़े जाने माने सेलिब्रिटीज़ आए हुए थे उस इनॉग्रेशन में। और उसी दिन Nelson Mandela के द्वारा एक स्पीच दिया गया था जिसमें वो ये कहे थे कि इस धरती में आज के बाद कोई भी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगा। और इस सेरेमनी में लगभग 1 लाख या 1 लाख से ज़्यादा लोग आए थे, जिसमें मेन, वुमेन, बच्चे और डिफरेंट डिफरेंट रेसेस के लोग आए हुए थे। डिफरेंट डिफरेंट रेसेस का मतलब होता है डिफरेंट डिफरेंट जाति, डिफरेंट डिफरेंट कास्ट के लोग आए हुए थे। तो 10 मई एक दिन है, तो उस दिन सूरज चमका और एकदम स्वच्छता से बाहर निकलकर चमकने लगा। उस दिन का स्काई एकदम ब्राइट एंड क्लियर था। Nelson Mandela कहते हैं कि उन्हें लोग दुआएं देने सुबह ही से ही आने लगे, क्योंकि उस दिन इनॉग्रेशन होने वाला था और ये गैदरिंग अब तक की सबसे बड़ी गैदरिंग थी। और यह समारोह lovely sandstone amphitheatre formed by Union Building in Pretoria में हुआ था।
और Nelson Mandela फिर कह रहे हैं कि पिछले कई सालों से अंग्रेज यानी कि वाइट सुप्रीमेसी के लोग यहाँ पर रूल किया करते थे, लेकिन आज ये जगह एक रेनबो जैसा दिख रहा होता है, क्योंकि उस दिन वहाँ पर हर एक जाति के लोग आए हुए थे, हर एक रेसेस के लोग वहाँ पर मौजूद थे। क्योंकि साउथ अफ्रीका के इतिहास में पहली बार एक नॉन रेशियल गवर्नमेंट फॉर्म होने जा रही थी। उस दिन उस अवसर पर Nelson Mandela के साथ उसकी बेटी जेनानी भी वहां पर मौजूद थी। और उस दिन पहला इवेंट में ही मिस्टर डी क्लर्क को सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट बनाया गया उनको। और मिस्टर डी क्लर्क के बाद थाबो एन डेकी, सॉरी यानी कि इसका नाम होगा थाबो एम्बिकी, इनको फर्स्ट डेप्यूटी प्रेसिडेंट बनाया गया। और आखिरी में मेरा टर्न आया, यानी कि Nelson Mandela का टर्न आया, और उन्होंने शपथ लिया कि वो सब कुछ एकदम राइट वे, करेक्ट वे में सब कुछ को फॉलो करेंगे, अपना पूरा डिवोशन के साथ काम करेंगे और वो सभी लोगों का भलाई के लिए भी काम करेंगे। और फिर Nelson Mandela अपने सारे गेस्ट के सामने, अपने सारे लोगों के सामने जो उन्हें उस दिन देख रहे हैं, उनके सामने कहते हैं कि आज हम सभी अपनी उपस्थिति के द्वारा नई उत्पन्न हुई स्वतंत्रता की आशा और शान को सुनिश्चित करने के लिए आए हैं। और इतने सालों बाद एक ऐसा सोसाइटी बनने जा रहा है जिसपे सभी मानव गर्व करेंगे और यह सभी लोगों की जीत है। फिर Nelson Mandela ये भी कहते हैं कि अब तक जो पुअर लोग, वो लोग जो डिस्क्रिमिनेटेड थे, जो स्ट्रगल कर रहे थे on the basis of skin colour, race, तो अब वो और डिस्क्रिमिनेट नहीं किए जाएंगे। अब वो सारे लोग फ्री है और उनको फ्रीडम मिल चुका है और यह आज़ादी हमेशा बरकरार रहेगा। और गॉड हमारी कंट्री साउथ अफ्रीका में अपना दृष्टि हमेशा बनाए रखेंगे और हमें सपोर्ट भी करेंगे। तो यहाँ ख़त्म होता है दोस्तों हमारा चैप्टर 2 यानी कि Nelson Mandela long walk to freedom का पार्ट 1। अगला पार्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।